जै भूले नाथ जैसा कि इन दिनों सावन का पावन माह चल रहा है भूले नाथ को समरपित ये मास शिव भक्त बड़ी ही धूमधाम से मनाते हैं तो वहीं इस भी शिव भक्तों के लिए दो बड़ी खुश खबरी के बाद सामने आई है जी हाँ दोस्तों बता दें कि सिगरा इस्थित जिस नाथ को टाई नगर छेत्र की पवित्र जमीन पर 20 सालों से अवैद कबजा था उस पर बीते दिनों वरांची कमिशनरेट पुलिस ने कार्यवाही कर 24 घंटे में इस पवित्र जमीन से गुंडों का कबजा हटा दिया है जिसके चलते स्रीकाशी नाथ को टाई नगर छेत्रम प्रबंध सोसाइटी निवरांची में इस्तित कासी विश्वनात मंदिर को बाबा के शयन के लिए एक तुनहराचान्दी का बिस्तरदान में दिया है तो दोस्तों कुई न ये दूसरी बड़ी खुश खबरी की बाद आगे आपको इसी से जुड़ी पूरी जानकारी देते हैं दोस्तों बताया जा रहा है कि काशी विश्वनात मंदिर के अंदर जिस पलंग पर शयन आरती के बाद बाबा विश्वनात विश्राम करते हैं उस पलंग को बदला जा रहा है श्रीकाशी नाट को टैस सोसाइटी ने 25 किलो एक नया चांदी का पलंग मंदिर को दान में दिया है जिसके कीमत लगभग 12 लाग है जैसा कि आप इस वीडियो में मन महुलेने वाला चांदी का पलंग देखी रहे होंगे बताते चलें कि सावन के महीने में ये पलंग गर्भ ग्रह में स्थावित किया जाएगा और बाबा के शयन आरती के बाद बाबा इसी पलंग पर विश्राम करेंगे इसी बीच बता दें की विश्व कल्यान की कामना के साथ श्री काशी नाट कुट्टै नगर छेत्रम प्रबंध सोसाइटी की ओर से तीन दिन का महारुद्र यग्य किया जा रहा है 24 जुलाई यानी कल यग्य पूरा होने के बाद कलश यात्रा निकाल कर अभिमंतरित गंगाजल से बाबा विश्वनात का जला भिशेक किया जाएगा फिर उन्हें चांदी का नया आसन अर्पित किया जाएगा जिस पर बाबा विश्वनाज शयनार्ती के बाद विश्राम करेंगे कुंडली टीवी डेक्ट से तानिया की रिपोर्ट बोले नार्र मेरे बोले शम्ब बाबा कुंटेंडली. झाल झाल